करीब डेढ़ महीनों से NRLM कर्मचारी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी विभिन्न मांगों को लेकर के, जिसकी वजह से समूह के सारे काम भी ठप पड़े हुए हैं। तो ये जो दिवाली आने वाली है, दिवाली अब NRLM कर्मियों के लिए, समूह के लिए काली होने वाली है। आइए वीडियो में जानकारी देते हैं क्या अपडेट है, कैसे क्या जानकारी आई हुई है, पेपर की न्यूज़ भी आपको कटिंग भी दिखाएंगे। वीडियो पर बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। ये देख लेते हैं। भवन में धरना प्रदर्शन करते हुए NRLM कर्मचारी मांग पूरी न होने पर काली दिवाली मनाएंगे NRLM कर्मी। आइए वीडियो में जानते हैं कि 12 सितंबर से अनिश्चितकालीन धरने पर NRLM कर्मचारी चल रहे हैं, बहिष्कार किया है इन्होंने अपने कार्यों का। और आइए देखते हैं कि विगत 38 दिनों से विकास भवन में धरना दे रहे राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के कर्मचारियों की दीपावली सूनी होने की संभावना है, जिससे कर्मियों ने इस बार काली दिवाली मनाने का निर्णय किया है कि प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर मानव संसाधन पॉलिसी लागू करने की मांग को लेकर ग्रामीण आजीविका मिशन के कर्मी 38 दिन से विकास भवन में धरना दे रहे हैं। गुरुवार को धरने में ब्लॉक मिशन प्रबंधक विपिन मिश्रा ने बताया कि एक महीने से ज़्यादा बीतने के बाद भी शासन से कोई मांगें पूरी नहीं की गई हैं, इसलिए दीपावली पर जब एक तरफ लोग आतिशबाजी कर रहे होंगे, दूसरी ओर मजबूरी में हम लोग काली दिवाली मनाएंगे। जिला मिशन प्रबंधक सुनीता सरकार ने कहा कि शासन प्रशासन के उपेक्षापूर्ण रवैये से पूरे प्रदेश के 5000 कर्मियों के परिवार, तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि 5000 कर्मियों के परिवारों की दीपावली फीकी हो जाएगी, इसलिए हम लोग ने काली दिवाली मनाने का निर्णय लिया है। कर्मियों का कहना है कि दीपावली से पूर्व प्रदेश अध्यक्ष को बहाल करने के साथ ही सरकार को उनकी जायज़ मांगें जरूर पूर्ण करनी चाहिए। इस मौके पर जिला मिशन प्रबंधक सुनीता सरकार, सुमन पांडे, संजय यादव, ब्लॉक मिशन प्रबंधक रवि तिवारी, विपिन मिश्रा, रंजना सिंह, राम मनोहर, रंजना पटेल, अभय सिंह, दिव्या तिवारी, प्रशांत मिश्रा, रितेश कुमार, संजय पटेल, इसी तरह से और भी लोग मौजूद रहे। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने आपको बताया NRLM कर्मी लगातार धरने पर बने हुए हैं, वो ये धरने ख़त्म करने का नाम नहीं ले रहे हैं क्योंकि उनकी अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन उन्होंने किया है, क्योंकि जिसका कोई भी निश्चय नहीं है कि कब तक ये धरना चलेगा, क्योंकि जब तक मांगें इनकी पूरी नहीं की जाती सरकार के द्वारा तब तक ये धरने पर अटल रहेंगे, जिससे समूह के कामकाज भी सारे ठप पड़े हुए हैं। बाकी मैंने आप दे दी है, आपको क्या लगता है कि मांगें पूरी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? सरकार को इसके मांगे पूरी जरूर करनी चाहिए। आप बताइएगा कमेंट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। Thank you.